टेसी पेटकों को केवल पैटर्ण के उद्देश्य से तनोट वब बबलियान घूमने का मौका मिलता था मगर एक नया बॉर्डर टूरिजिम पॉइंट सम छित्र में खुलना टूरिश्टों वब पैटर्ण वैसाई के लिए काफी फायदे मन साबित होगा क्योंकि हर साल मक्मली रेती लिए धोरों का आनन लेने के लिए हर स्वर्ष लाखों देशी पेटक आते हैं मगर सीमा सुरुक से बल दौरा अब सम छित्र में एक मिनी बोर्डर बनाया गया है अक्सर आपने सुना होगा वा देखा भी होगा हर किसी के मन में अंतराश्टी भारत पाक सीमा पर बीशब के जवान सीमा पर सर्दी हो या गर्मी हो या बारिश हो या भारित तूफान लो कैसे सीमा की निगरानी करते हैं और भारत पाकिस्तान सीमा कैसी है यह हर किसी के मन में देखने का मन बना रहता है मगर हर कोई वहां नहीं पहुच पाता क्योंकि सीमा छेत्र में सुरुक्षा के कड़े इंजाम होते हैं क्योंकि सीमा छेत्र पर परिंदा भी सेन नहीं मार सकता अगर कोई परिंदा सेन मारता है तो उसे तेज आखों से सीमा की निगाये बने निगरानी करते शिमा सुरक्षाबल की जवान कुछी मिंटों में पकड़ लेते हैं वो अक्सर आपने टली ओजन पर या समाचार पत्रों में देखा होगा वीशप के जवान अंतराश्टी भारत पाकिस्तान सिमा पर कैसे सिमा की निगरानी करते हैं वो भारत का डिफेंस सिस्टम कितना मदबूत है शिमा की फैंसिंग कैसी बनी है वैसा ही दर से ही सम के मक्रूली दोराओं के पास बनाया क्या है वीशप आईजी डेविड लालिंग सांगा ने भी सिमा चितर के पास समचितर में बने मिनी बोर्डर का दोराकर वीशप के जवानों को नर्देश दिये यहां आने वाले पैटकों को कोई भी कमीन महसूस ना हो आने वाले पैटक अच्छी छवी लेकर जाए यह एक अदबुद नदरा होगा कि शिमा शुरुके बलके वीर जवान कहते ही हमारा सीना गरों से चोड़ा हो जाता है शिमा चोक्यों पर कैसे शुरुके की शुरुक्सा में चाठ चोबन लगे होते हैं अक्सर हर किसी के टेलि विज़न पर ही भारत पाकिस्तान को देखा है मगर अब वही भीशेप हर किसी की आखों से देखने का रूब डू करवा रही है वैसा ही नजरा अब सेलानियों को समके मकमली दोरा के पास देखने को मिलेगा यहाँ भी देशी सेलानियों के लिए भीशेप ने मिनी बॉर्डर बनाया है तूरिश पॉइंट में वीशेप ने खास इंजाम किये जैसे देखते ही सुनते ही हमारा सीना गरो में सुद होता है आने वाले विदेशी पैटकों के लिए वीरो की सोरे गाता को बताने के लिए एक मिजियम पॉइंट भी बनाया गया है जब भी हमें के दूसरे शेर में जाना होता है तो रुकने खाने और रहने की चिंता सता ने लगती है ऐसे में हम यही सोचते है कि हम जिस हो भी वी ओटल मेर उते हैं वहां सभी तरह की सुईडा उपलगध हो मगर जैसल मेर में लजीज खाना खाने के लिए उसी म्यूजियम में वीशप ने खास इंचाम भी किये है बेशेप ने एक रेश्टोरेंट भी त्यार किया है और इस मिनी बोडरन में यहाने वाले पैट को यहाने वाले यात्री मेमोनों को एक अलग ही अनुभव देगा साथ ही उनकी यात्रा में चार चार लगा देगा लजीज खान पान हर किसी के मन को पसंद होता है बोजन की सुष्टा और स्वाद से यहाँ कोई समझोता ने किया जाता और बच्चों के लिए खेल मैदान बनाया गया है जिसमें कई परकार के बच्चों के लिए इस पूरे डेकोरें में हर जगा परसंशा हो रही है तो आप भी एक बार आईए जैसल मेर के मकमली दोरों के पास देखिए बीच सेप के मिनी बॉर्डर के खास इंजाम अगर आपने पूरा वीडियो देखा है तो आपको वीडियो अच्छा ही लगा होगा अगर अगर वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक और सब्सक्राइब और शेर करना ना भूले अबर शे अगर शेर करना भूले